Hello friends, welcome to the Megha's cuisine corner. आज मैं बनाने वाली हूँ हरे मटर का निमोना। और निमोना बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी हरे मटर, एक आलू और चार पांच हरी मिर्च, थोड़ा सा लहसुन, काली मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा और थोड़ी सी धनिया। अब हमें इन सबको बारीक पीस लेना है। सबसे पहले हम डालेंगे मटर, उसके बाद डाला है चार पांच हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा और चार पांच काली मिर्च और थोड़ा सा लहसुन और थोड़ी सी धनिया। हमें इन सबको थोड़ा सा पानी डालकर बारीक पीस लेना है। और देखिए बिल्कुल इस तरह इस तरह हमें इस पेस्ट को बनाना है, एकदम बारीक पीस के। अब हमने तो इस सारे पेस्ट को पीस लिया है। अब मैंने यहाँ पर लिया एक कढ़ाई। कढ़ाई में डाला है दो बड़े चम्मच से ऑयल और अब डालेंगे सरसों। सरसों के बाद थोड़ा सा जीरा और लहसुन का पेस्ट। हमें इन सारी चीज़ों को अच्छे से फ्राई करना है। अब डाला है थोड़ा सा कड़ी पत्ता और अब डालेंगे इसमें ये पेस्ट। पेस्ट को हमें अच्छे से फ्राई करना है इस ऑयल में। तो चलिए पेस्ट अच्छे से फ्राई हो गया है तो मैंने डाला है इसमें थोड़ा सा पानी। अभी डालेंगे इसमें एक चम्मच नमक। नमक आप आपके स्वाद अनुसार डालिए, मैंने यहाँ पर एक चम्मच डाला है। आप आपके स्वाद अनुसार इसमें नमक डालिए। और नमक के बाद इसमें चुटकी भर हल्दी डालिए। यहाँ पर हल्दी की वीडियो क्लिप मिस हो गई है। और अब डालेंगे आलू। और आलू को भी हमें अच्छे से इस पेस्ट के साथ भुनना है, फ्राई करना है। और देखिए साइड से थोड़ा थोड़ा ऑयल छूट रहा है, ऐसे ऑयल दिखे उसके बाद हम डालेंगे एक गिलास पानी, करेंगे मिक्स।
अब हमें इस सब्ज़ी को एक दो मिनट के लिए ढककर पकाना है और देखिए एक दो मिनट बाद चेक करेंगे सब्ज़ी पकी है या नहीं। तो देखिए सब्ज़ी की थिकनेस हमें इतना ही सब्ज़ी पतली रखी है मैंने यहाँ पर, क्योंकि ये बाद में गाढ़ी हो जाती है तो आप भी पतली रखिए। तो चेक करते हैं ये पकी है या नहीं। तो हमारे आलू नॉर्मली तो पक गए हैं, पर थोड़े से बाकी है, इसलिए मैंने फिर से इसे ढक कर रखा है एक मिनट के लिए और फिर चेक करेंगे। तो अभी हमारी सब्ज़ी एकदम तैयार है और आप भी अपने घर पर बनाइए और रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।